बीती 4 जुलाई को Haryana के पानीपत से एक पांच महीने का बच्चा गायब हो गया। दरअसल कैलाश और उसकी पत्नी, जो कि पानीपत जिले की रहने वाले हैं, वो कुछ काम से बाहर जाते हैं। अपने छोटे से मासूम से प्यारे से बच्चे को खुद से अलग करके कुछ देर के लिए अपनी दादी के पास छोड़कर वो घर से बाहर काम के लिए चले गए। और ऐसे में जब कैलाश और उसकी पत्नी वापस घर आके देखते हैं तो उनकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं, क्योंकि वो ये देखते हैं कि घर में उनका बच्चा ही नहीं है। आखिर उनका बच्चा कहाँ गायब हो गया, कौन उस बच्चे को लेकर गया और उस बच्चे के साथ क्या हुआ। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पानीपत और जींद पुलिस को जींद पुलिस को एक पांच महीने के बच्चे का ही सरकटा शव बरामद होता है। अब वो पांच महीने का बच्चा और कोई नहीं बल्कि कैलाश और उसकी पत्नी का बच्चा था। बच्चा पांच महीने का है, यानी कि आप खुद समझदार हैं कि बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है, जिस बच्चे को सिर्फ गोद में ही रखा जा सकता है। आखिर वो बच्चा कैसे जींद तक पहुंच गया और जींद में उसका सर किसने काट दिया, उसकी बेरहमी से हत्या किसने कर डाली। इस पूरे मामले को लेकर जब कैलाश और उसकी पत्नी 4 जुलाई को थाने में जाते हैं, पानीपत थाने में जाते हैं और मिसिंग का मामला दर्ज करवाने के लिए पहुंचते हैं, पुलिस से मदद की गुहार लगाते हैं कि जल्द से जल्द हमारे बच्चे को ढूंढा जाए। तब लगातार पांच महीने के बच्चे को ढूंढा जाता है, लगातार आसपास के लोगों से पूछताछ की जाती है, आस पड़ोस के लोगों से पूछताछ की जाती है और सीसीटीवी कैमरास खंगाले जाते हैं। एक फुटेज सामने आता है जिसमें एक व्यक्ति पांच महीने के बच्चे को ले जाता हुआ नजर आ रहा है। कौन था वो लड़का, कौन था वो आदमी, कौन था वो व्यक्ति? दरअसल वो कोई और नहीं बल्कि वो कैलाश की मां का लिव इन पार्टनर था, जिसके साथ कैलाश की मां कैलाश की मां कृष्णा रह रही थी। अब मैं आपको बताने वाली हूं कि उस बच्चे के साथ आखिर हुआ क्या था, क्यों उसका सर काट दिया गया, क्यों उसकी बेरहमी से हत्या कर दी गई। दरअसल जैसे ही पता लगा कि और कुछ नहीं बल्कि इस पूरे मामले में चंद्रगुप्त आरोपी है। चंद्रगुप्त यानी कि कैलाश की मां कृष्णा का लिव इन पार्टनर। चंद्रगुप्त 4 जुलाई को कैलाश के घर गया। घर जाते ही उसकी शायद कृष्णा से कुछ कहा सुनी हुई, कुछ बहस हुई किसी बात को लेकर, काफी ज्यादा लड़ाई झगड़ा हुआ और लड़ाई झगड़े के बाद बदला लेने के नाते उसने उस बच्चे को उठाया, यानी कि पोते को अपनी दादी से अलग कर दिया, या फिर यूं कहें कि दादी को उसके पोते से अलग कर दिया और उस बच्चे को उठाकर वहां से चला गया। जिसके बाद जैसे ही ये बात कैलाश और उसकी पत्नी को पता लगती है, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में भी आ जाते हैं, क्योंकि इसमें उसकी माँ भी शामिल थी और माँ ने बहुत देर बाद ये बात बताई कि हाँ, और कोई नहीं बल्कि चंद्रगुप्त ही तुम्हारे बच्चे को लेकर चला गया, हमारे घर के बच्चे को लेकर चला गया। लेकिन उस बच्चे की बेरहमी से हत्या कैसे कर दी गई, मैं आपको ये बताना जा रही हूँ कि जैसे ही चंद्रगुप्त पर शक गया, सीसीटीवी में उसका फोटो सामने आती है और कैलाश की मां से भी पूछताछ की जाती है और कैलाश की मां भी ये बात कबूलती है कि हाँ, घर से ही बच्चा एक तरीके से मुझसे छीन कर लेकर जाया गया, जो चंद्रगुप्त है मुझसे छीन कर बच्चा ले गया। और जैसे ही चंद्रगुप्त पुलिस की गिरफ्त में आता है, जींद से उसे पकड़ लिया जाता है और उसके बाद पुलिस पूछताछ में चंद्रगुप्त ये बात कबूल भी लेता है, ये बात साफ कर देता है कि और किसी ने नहीं बल्कि मैंने खुद ने उस बच्चे की हत्या कर दी और ना सिर्फ हत्या करी बल्कि बड़ी ही बेरहमी से हत्या की, उसका सर काट दिया गया, उसका शरीर सड़ी गड़ी हालत में, सड़ी गली हालत में रेलवे के पास, जो रेलवे की पटरियां हैं उसके पास झाड़ियां हैं, झाड़ियों में पानीपत और जींद पुलिस को बरामद होता है, जिसके बाद शव को रोहतक के पोस्टमार्टम हाउस में पीजीआई पहले रेफर कर दिया जाता है और उसके बाद पोस्टमार्टम हाउस में उसे भेज दिया जाता है। उसका पोस्टमार्टम हो रहा है और ऐसे में चंद्रगुप्त को पुलिस हिरासत में ले लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया और जल्द पुलिस इस मामले की गहनता से और भी छानबीन करेगी और भी पूछताछ करेगी और जो भी कड़ी से कड़ी सजा होगी वो चंद्रगुप्त को दिलवाएगी। मेरी आप सभी लोगों से अपील, इस वीडियो को देखें और इसे शेयर जरूर करें। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।